हेलो दोस्तों, भारत अनेक प्रकार के धातुओं का घर है। इसमें से कुछ तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Karnataka में मिल रहे सोने की और Jharkhand और Bengal में मिल रहे कोयले के खदानों की। बस यही नहीं दोस्तों, Mumbai, Dispur और साउथ के बहुत क्षेत्रों में तो तेल के कुएं भी पाए गए हैं। पर आप सबको जानकर और भी खुशी होगी कि भारत के Chhattisgarh में फिर से lithium की भारी मात्रा वाली एक खदान को ढूंढ लिया गया है। दोस्तों, इस साल भारत पर बहुत ही मेहरबान हुआ है, क्योंकि इस साल कभी Jammu Kashmir में lithium के खदान तो कभी Jharkhand में छुपे हुए नए सोने के खदान को ढूंढ लिया गया है। अब और Chhattisgarh में मिली ये नए lithium के खदानों ने तो मानो भारत के गौरव पर चार चांद लगा दिए हो। पर क्या फायदा होगा इन नई खोज का और क्यों है भारत भर में lithium की इतनी डिमांड? क्या भारत के आर्थिक स्थिति पर इसका कोई असर होगा? दोस्तों, आज की इस विडिओ में हम आपको इन सभी बातों की डिटेल नॉलेज देंगे, तो समय मत गवाएं और जल्दी से हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, विडिओ के एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, नया साल नई उम्मीद और नया जज्बा लाता है। जहां एक टाइम हमें lithium के लिए चीन के आगे हाथ फैलाए खड़े रहना पड़ता था, अब वहीं Chhattisgarh के इस विशाल lithium mine की खोज के बाद भारत दुनिया भर का हाईएस्ट lithium एक्सपोर्टर भी बन सकता है। दोस्तों, 2022 तक भारत में lithium की खदान केवल Karnataka में थी, जिसमें 1700 टन lithium के होने का अनुमान लगाया जा रहा था। लेकिन 130 करोड़ से भी ज्यादा जनसंख्या वाले इस देश में lithium की यह मात्रा भी कम पड़ रही थी। ऐसा होने का सबसे प्रमुख कारण है कि lithium का इस्तेमाल lithium आयन बैटरी बनाने में काम आता है। इस बैटरी की मदद से रिन्यूएबल एनर्जी को स्टोर कर फिर दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है। ये बैटरी चार्जेबल और लॉन्ग लास्टिंग होती हैं। इनका इस्तेमाल हर एक प्रकार के स्मार्ट वॉच, मोबाइल फोन और रोबोट ट्रिमर्स में किया जाता है। केवल यही नहीं, lithium का इस्तेमाल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बैटरीज बनाने में भी किया जाता है। दोस्तों, जैसा कि आप भी जानते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल ही फ्यूचर है, इसलिए तो lithium आज सोने से ज्यादा भाव का है और व्हाइट गोल्ड के नाम से मार्केट में मशहूर है। देश के डिमांड को मेंटेन करने के लिए भारत को lithium ऑस्ट्रेलिया और चीन जैसे देशों से इंपोर्ट करना पड़ता था, लेकिन फिर 2023 में Jammu और Kashmir में 60 लाख टन lithium से भरे खदान मिले। इतना lithium भारत के डिमांड को बड़े ही आराम से पूरा कर रहा था कि फिर से Chhattisgarh के कोरबा डिस्ट्रिक्ट में lithium के विशाल खदानों की खोज कर ली। इसलिए अनुमान लगाना सही रहेगा कि शायद अब भारत lithium का नंबर 1 प्रोडक्शन वाला देश बन सकता है। कोरबा जिले से कटघोरा ब्लॉक के महेशपुर के साथ 19 गांवों में lithium की खदान मिले हैं। कोरबा पहले ही कोयले के खदानों के लिए भी जाना जाता है और अब lithium के खदानों के मिलने से मानो कोरबा की रौनक और भी बढ़ गई है। लेकिन ये सब ऐसे ही हासिल नहीं हुआ। कटघोरा ब्लॉक में भारतीय भूवैज्ञानिक पिछले दो ढाई महीनों से सर्वे और जांच किए जा रहे थे और इसी दौरान महेशपुर में एक तालाब के पास ही lithium की भारी संख्या होने की आशंका जताई गई, जो कि जांच के बाद सही सिद्ध हुई। भले ही वैज्ञानिकों ने Chhattisgarh में अभी तक lithium की एक सही मात्रा की पुष्टि नहीं की है, पर इतना तो साफ है कि जमीन के 70 फीट नीचे lithium की भारी संख्या मौजूद है। और दोस्तों, एक बार वहां lithium की मात्रा का अनुमान लगाया जाए तो फिर वहां माइनिंग शुरू होने में ज्यादा समय नहीं लगेगा। इन सबसे भारत lithium प्रोडक्शन में बहुत सारे देशों से आगे बढ़ जाएगा। lithium की महत्वता जानते हुए Chhattisgarh सरकार ने भी प्रदेश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे सर्वे करवाने का निर्णय लिया है कि कहीं अगर lithium की और मात्रा मिल जाए तो मानो वो जगह सोना देने वाले खदानों से भी ज्यादा अनमोल हो जाएगी। आज की दुनिया में lithium का इतना इस्तेमाल होता है कि कई देश lithium इंपोर्ट करने के लिए भारी रकम अदा करने के लिए भी तैयार रहते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण है अन्य एनर्जी सोर्सेज का डिप्लीशन। जैसे कि हम जानते हैं कि दुनिया भर में अब कोयला और तेल सीमित मात्रा में बच गए हैं और जल्द ही दुनिया भर में इनकी भारी कमी देखने को मिल सकती है। तो फिर ये कार या अन्य ट्रांसपोर्ट के माध्यम काम कैसे करेंगे? इसका जवाब है बैटरी से। और जैसा कि हमने पहले बताया कि आजकल बैटरी lithium आयन से बनती है, यानी ये सोचना गलत नहीं होगा कि जिसके पास ज्यादा lithium है वो उतनी ज्यादा मात्रा में बैटरी बना सकता है और समय आने पर उसको बेच भी सकता है, क्योंकि lithium एनर्जी को स्टोर करके फिर इस्तेमाल करने में काम आता है और इससे वेस्ट प्रोडक्शन भी कम होता है। साथ ही आप बिना कोई पंप ढूंढे आराम से अपना काम अपने हिसाब से करने में सक्षम हो जाते हैं। भारत में Chhattisgarh से पहले Jammu Kashmir और Jharkhand में भी lithium के मिलने के संकेत आए। Jharkhand के गर्दी और कोडरमा जिले में lithium की खदानों के मिलने की आशंका जताई गई थी, यानी भारत में lithium की बारिश होने वाली है। बढ़ते हुए पॉल्यूशन को देखकर पूरी दुनिया ग्रीन एनर्जी की ओर अपना रुख मोड़ने पर मजबूर हो गई है। सभी इस कार्बन एमिशन को कम करने पर तुले हुए हैं। ऐसे समय में lithium का विशाल उत्पादन देश के आर्थिक दशा के लिए भी किसी आशीर्वाद से कम नहीं। lithium बैटरी एक रिचार्जेबल सोर्स ऑफ एनर्जी है, जहां आप एनर्जी को बतौर समेत के स्टोर कर सकते हैं और फिर समय आने पर इस्तेमाल कर सकते हैं और फिर से चार्ज करके उसको अपने अनुसार काम में ला सकते हैं। इन बैटरी से वेस्ट प्रोडक्शन तो कम होता ही है और साथ ही कार्बन एमिशन में भी भारी गिरावट होती है, क्योंकि ये बैटरीज पॉल्यूशन नहीं करती, इसलिए इनका इस्तेमाल हर एक इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल में जरूरी है। दोस्तों, ये कहना एकदम सच होगा कि मानवता के लिए lithium की खोज बहुत ही ज्यादा जरूरी है और भारत में lithium की भारी मात्रा का होना हर एक देशवासी के लिए बहुत अच्छी खबर है। तो दोस्तों, आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं ऐसी ही एक इंटरेस्टिंग सी वीडियो में। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।